नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्स्प्रेस में मैं आपके साथ नहा वर्मा किंद्री जाच बीरों ने कश्मीर के दो आई एस अधिकारियों को गिरफतार किया है इन पर फर्जी काग जातों और बिना वेरिफिकेशन के बड़े पैमाने पर लाइसेंस जारी करने का रोप लगा है जानकारी के मताबिक हर केस के आठ से 10 लाख रुपाई लेकर दो साल में 30,000 आम्स लाइसेंस जारी किये गए हैं आपको बता दे कि खुलासा हुआ है कि हर्याना पंजाब चिंडिगर समेत अनिराजों के लोगों के फर्जी काग जो पर लाइसेंस बनाए राजीव रंचन को चंडिगर से काबू किया गया है इसके अलावा करी दूसेरे आई एस अधिकारियों पर CBI को फर्जी तरीके से लाइसेंस देने के मामले में शक्ов है CBI जल्द ही और भी गिरफतारियां कर सकती है राजीव रंजन को गिरफतार करने से पहले कश्मीर सरकार से CBI ने इजाज़त ली है क्योंकि वह कश्मीर काजर के IAS अधिकारी है चंडिकट कोट में CBI के सरकारी वकी नरींदर सिंग ने कहा कि आरूपी IAS राजीव रंजन कुपवाड़ा में 2016 से 2017 तक दो साल बतोड डीसी तैनाग रहे इस दोरान उन्होंने 30,000 आम्स लाइसंस बनवा दिये बताते चले कि CBI कुछ शक है कि राजीव रंजन के लावा इस आम्स लाइसंस रैकेट में कयन्नी IAS अफसर भी शामिल हो सकते हैं इसी अधार पर पिछले दिनों कुछ हवसरों के घर वो ओफिसरों में सर्च भी किया गया था इसमें 2007 बैच कश्मीर केजर की IAS तथा यशाम मुदगिल जो की पहले उधमपूर की DC भी थी DC किष्टवाडा सली मोहमद पुल्वामा के DC रह चुके जहागी एहमद मीर और डोडा रह चुके जहागी एहमद मीर और डोडा के DM रह चुके फारुक एहमद खांच शामिल है सुत्रों की मानिक तो जल्धी CBI इनसे भी पूस्ताज कर सकती है बताते चले कि राजस्तान पुलिस ने IAS अफसर राजीव रंजन के भाई जोती रंजन के भाई को भीस 2017 में काबू कर उनके पास से धेरों फरजी आम्स लाइसेंस जब किये थे उसी कड़ी में पूस्ताज करने में पूलिस को काफी पुकता सबूत हाथ भी लगे थे जिसके बाद डीजी पी ओपी गिलहोत्रा ने शक जताय था कि फरजी आम्स लाइसेंस रैकेट में राजीव रंजन का भी हाथ हो सकता है गिलहोत्रा ने इसकी सीक्रेट जानकारी सीबी आई को दी थी 30 दिसंबर 2019 को सीबी आई ने आई एस अधिकारी यशा मुद्गुल कुमार राजीव रंजन इतरत हुसेन रफीकी मोहमत सली मोहमत जुदेन खान एसफी भगवत फारुक एदमत खान और जाहंगीर एहमत के घरों पर छापा मार कर दाला अशीरी थी यशा बिजली वित्रन निगम जम्मु की सीओ और परबंदक निदेशक है इससे पहले 10 जुलाई 2019 को जाँच जेंसी ने जम्मु कठुआ उधंपूर और शीरी नगर में 11 जगहों पर एक साथ चापा मारा था ATS को जाँच में यह भी पता चला था कि 3300 सुरक्षा कर्मियों ने भी जम्मु कश्मीर से गन लाइसेंस हासिल किये है जम्मु कश्मीर से 4.29 लाइसेंस जारी करने की बात जाँच में सामने आई है इसमें 90 फीस दी लाइसेंस दूसरे राज्ये की लोगों को जारी किये गए है कुपवाड़ा, बारामुला, शोपिया, राजोरी, उधंपूर, डोड़ा और रामबर जीले में सबसे अधिक लाइसेंस जारी किये गए है डोड़ा रामबर उउधंपूर जीले से जारी एक लाग 32,013 लाइसेंस में से एक लाग 22,321 लाइसेंस दूसरे राज्ये में रहने वालों को जारी किये गए है हाला कि कोपवाड़ा जीले में लाइसेंस से जोड़ी कोई फाइल भी नहीं मिली है टीम इंडिया के किप्तान रहे महेंदे सिंग धोनी ने भी यहां से लाइसेंस के लिए आवेदन किया था जिसे रत कर दिया गया था फरसी गल लाइसेंस में गिरफतार किये गए इतरत हुसेन रफीकी के खिलाफ एंटी करप्शन ब्यूरो ने ब्रस्टाचार के मामले में गजशुकरवार को बारा मुला के एंटी करप्शन कोर्ट में चालान पेश किया था यह मामला 2015 के दुरान सब स्टेंडर्ड मैटिंग और अन्ये फिनिशिंग आइटम्स की खरीद का है आरोप है कि जिला सर की खरीद कमीटी ने मैटिंग और फिनिशिंग आइटम अधिक दामों पर खरीदी इससे सरकार खजाने में सेंध मारी की गई पंद्रा लाग से अधिक पैसे डीलर को दिये गए इसमें रफीकी समय छे अफसरों जीला प्रोग्राम पर अफसर आई सीडी एस कासीम वानी गुलाम नवी भट जीला ट्रेजरी अफसर कुपवाडा इंचार सहायक निदेशक C.A.P.D. कुपवाडा मुश्ताग एहमत इंचार्ज जनल मैनेजर जीला इंजुस्टी सेंचे कुपवाडा खुशी देहमत भली के ग्रों को आपरेटिव मार्किटिंग लिम्टिड के नाम शामिर है ऐसे ही लेटेश दोबरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाद बंक्वेट एंटर्प्राइब